अलो नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारी यूटूब चैनल HGK News Knowledge में राइस्थान में स्कूल कोलेज खोलने को लेकर बनी मंत्रियों की कमेटी ने रिपोर्ट को अंतिम रूप दे दिया है मंत्रियों की कमेटी ने पहले फेज में नवी से बारवी तक के बच्चों को स्कूल बुलाने की सिपरिश दी है चोटे बच्चों की कक्षा हैं दूसरे फेज में सुरू करने की सिपरिश की है सचीवाली में मंगलवार को कमेटी की बैठक हुई इसमें स्कूल कोलेज खोलने की स्टेंडर ओपरेटिंग प्रोशिडूर को लेकर विचार से चर्चा की गई मुखे मंत्रिया सोक गलत को रिपोर्ट सोफ दी जाएगी अब अन्तिम फैसला मुखे मंत्री लेंगी सिक्षा मंत्री गोविन सिंग डोट आसरा ने मीडिया से कहा कमेटी ने सभी पहलियों का अध्यान करके आम सहमेती से रिपोर्ट तयार की है बड़े बच्चों के लिए जाद सहमेती बनी है छोटे बच्चों के लिए सहमेती नहीं है हमने अन्य राज्यों में स्कूल खोलने की SOP, ICMR की सिफारिज, अन्य प्रिदेशों में कोरोना के हाला सहीत सभी पहले हों पर चर्चा की है स्वास्ते मंत्री रगु सर्मा की अध्यक्स्ता में हुई बैठक में सिक्षा मंत्री गोवि सिंग डोटासरा, उच सिक्षा राज्य मंत्री बावर सिंग भाटी, तकने की सिक्षा राज्य मंत्री डॉक्टर सुबास गर्ग ने भाग लिया, किर्सी मंत्री लाल चंद कटारि पॉन से सुजाव दिये कॉलेज और युनिवस्टी में स्टूडेंट की कक्षाएं शुरू करने पर चर्चा की गई इस पर अंतिम वर्ष की परिक्षाएं चल रही है ऑनलाइन एडमिशन की पिरकिर्या चल रही है जल्द इसे लेकर ग्रहय विवाग विस्तार से गाडलाइ पर चर्चाने एक अगस्टे सभी कक्षाओं के बच्चों के लिए इसकोल खोलने की गोशना कर दी थी मुख्य मंत्री ने कैबिनेट बैटके आगले इदिन मंत्रियों की कमेटी बना दी इस कमेटी में आप रिपोर्ट तयार की गई है फिर्देश में मार्च के बाद ही स् अलाइन का अक्षाओं चल रही है धन्यवाद दोस्तों से जोड़े हर खबर के लिए हमारे चैनल एच जी के नीज नोलेज को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा